Hello everyone, मेरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं खोज दील आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट सेंड्विच मेकर्स के बारे में सेंड्विच मेकर्स डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, डिफरेंट प्राइज रेंज के अंदर पड़ते हैं maximum जो price range है इन सेंड्विच मेकर्स की वो up to 12,000 तक जा सकती है इस वीडियो में हम आपको top 10 सेंड्विच मेकर्स दिखाएंगे जिनके features भी हम आपको बताएंगे उनके आपस में comparison भी करेंगे, price जो है इन सारे सेंड्विच मेकर्स की वो minimum 800 से start हो रहे हैं और under 2000 की range में यह आपको मिल जाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं number one position पर जो हमने रखा है वो है prestige 800 watt sandwich toaster इसका जो आप power consumption देख सकते हैं वो 800 watt है maximum जो sandwich makers होते हैं इनकी जो power consumption है वो 700 watt से 1000 watt तक के बीच में ही रहती है इसका जो price है वो काफी कम है, फिलाल इस वीडियो में हम आपको latest price इसलिए नहीं बता रहे हैं क्योंकि price time to time change होता रहता है लेकिन यह around 1000 आपको पढ़ेगा latest price देखने के लिए आप वीडियो के description में Amazon के link पर click करके इन सारे products के latest price देख सकते हैं 3 sandwich toaster का मतलब है कि इसमें आप 3 sandwiches एक साथ बना सकते हैं इस पर आपको 2 साल की warranty मिल दिया है और आपको यह चीज भी ध्यान में रखनी होती है कि कितना बड़ा sandwich maker आप ले रहे हैं दो लोगों के हिसाब से ले रहे हैं चार लोगों के हिसाब से ले रहे हैं उतनी जाद सेंड्विचेस आप उसमें एक बारी में बना सकते हैं नमबर थर्ड पोजिशन पर है from the brand Nova Nova NGS 2449 1000 watt sandwich grill maker तो यह 1000 watt का है अभी मैंने आपको बताया कि इनकी जो power consumption है वो change होती रहती है 700 watt से 1000 watt के अंदर ही आपको सारे मिलेंगे इस वाले की 1000 watt की power consumption है एक साल की इस पर आपको warranty मिलेगी on manufacturing defects नमबर फॉर फॉर पोजिशन पर है Morphe Richards 750 watt sandwich maker यह वाले जो sandwich maker है इसकी power consumption 750 watt है तो power consumption और capacity and size के अलावा आपको यह भी देखना होता है कि इसमें अलग features आपको क्या मिलेंगे जैसे कि non-stick coating non-stick coating काफी important चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए नमबर फॉर फॉर पोजिशन पर है Pigeon 750 watt sandwich maker यह अगें 750 watt power consumption के साथ आपको मिलता है non-slide rubber feet है इसकी इसका मतलब आप इसको जहाँ पर रखेंगे वहाँ पर यह slip नहीं करेगा नीचे जो इसकी feet है वो rubber feet है तो वो एक जगे ही टिक कर रह सकता है नमबर 6 पोजिशन पर है lifelong 750 watt force light sandwich maker इसमें आप 4 slices of sandwich एक साथ बना सकते हैं voltage यह काफी कम use करता है 750 watt का sandwich maker है एक साल की इस पर आपको warranty मिलेगी इसके अलावा easy to clean है और easy to clean एक काफी बढ़िया feature है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि अगर sandwich maker आपने use कर लिया लेकिन बाद में उसको साफ करने में दिक्कत हो रही है तो ऐसे में आपको काफी ज़ादा परिशानी हो सकती है नमबर 7 पोजिशन पर है Hamilton Beach Breakfast Electric Sandwich Maker यह वाला थोड़ा expensive है हमने सिर्फ वीडियो में आपको दिखाया है इसका अगर मैं आपको price की बात करूँ तो यह 12,000 के around यह sandwich maker आपको पड़ेगा लेकिन इसमें सबसे बड़िया चीज़ इसकी है कि इसमें आप काफी सारी चीज़े कर सकते है डिफरेंट चीज़े आप एक साथ बना सकते हैं इसमें omelet बना सकते हैं बना सकते हैं कोई दूसरी recipe आप बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं नमबर 8 पोजिशन पर है बोरोसिल 700 watt two slide sandwich maker यह वाला थोड़ा छोटा है compact है इसमें आप 2 slices sandwich के एक साथ बना सकते हैं उससे जादा नहीं इसके लावा code length इसकी 1.4 meter है तो code length भी एक important चीज है अगर आपका जो switch है electricity board है वो अगर थोड़ा दूरी पर है तो आपको consider करना चाहिए कि code length आपकी लंबी हो 1.4 एक standard length है code की तो वो ही आपको जादा तर सारे sandwich makers में मिलेगी नमबर 9 position पर है Hevels 750 watt grill sandwich maker यह भी 2 slice का large toasted sandwich plate maker है और यह automatic temperature control है यानि कि इसमें आपको temperature set करने की ज़रूत नहीं है यह automatic control करता है इसके लावा काफी दूसरे sandwich makers है उन पे आपको indicator lights भी मिलती है तो वो भी एक बढ़िया चीज़ें आप consider कर सकते हैं आज के हमारी last position पर जो हम आपको दिखा रहे हैं वो है wonder chef preto 830 watt 3 in 1 sandwich maker यह 3 in 1 इसलिए है क्योंकि इसमें आप 3 चीज़े एक साथ बना सकते हैं और वो है kebabs, sandwich और waffles यह सारी चीज़े आप अलग लग तरीके से इसमें cook करके देख सकते हैं एक साल की इस पर आपको warranty मिलती है तो यह थे आज की हमारी इस वीडियो के top 10 best sandwich makers जो हमने इस वीडियो में आपको दिखाए again latest price check करने के लिए आप वीडियो के description में Amazon के link पर click करके इनका latest price देख सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो like कीजे share कीजे अपने friends और family members के साथ और अगर आपको ऐसी वीडियो पसंद दें तो आप हमारा channel subscribe कर सकते हैं क्योंकि हम ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं thank you for watching the video, goodbye